दोस्ताओ आपको स्वागेत में में आजम बत करें वाला एडसेंस की एड प्लेस्ट मेट के बारे में तो आपने देखा होगा कापी धेर सारी वेबसाट को इसमें कुछ अची तरह से एडसेंस की एड को एड़्यस किया होता है तो कापी सारे मेरे पांस question है इसमें से बार बार यूजर पूछता रहते हैं कि क्या AdSense का प्लेसमेट की वज़े से हमार अर्निंग पर कोई effect पढ़ती है तो definitely आपकी अर्निंग पर पढ़ती है और मैं आपको डिटल में बताऊँगा कि आपको किस तरह से सही तरीके से AdSense की यह तो website है तो definitely आपको वीडियो देखना जाए पूरा का पूरा क्योंकि आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ तो यह सीखने को जरूर मिलेगा तो यह सब कुछ जाने के लिए वीडियो देखते रहे है तो सबसे पहले तो मैं आपको live example देखाऊंगा ताक यह आपको आ AdSense की Ad पे क्लिक करने के लिए तो यह Google की AdSense की तो पोली से इसके खिलाब है तो में भी आपका अकॉंट कभी ना कभी सस्पेंड हो सकता है तो आपको ऐसी जगाप एड़ प्लेस करने जाए जहां पे Google को लगे कि नहीं अच्छे तरह से प्लेस के साथ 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 अगर यू और यूँ बताऊंगा कि आपको इस तरह से प्लेस करने चाहिए और आपको इस तरह से आपकी AdSense की एड़ यूनिट वगे प्लेस करने चाहिए तो देखिए दूसरा ब्रावजर ओपन हो चुका है इसमें से सबसे पहले जो बेस्ट एक्जामबल में आपको बताऊंगा त तो देखिए content के 20 में भी है इसके बाद sidebar में भी है लेकिन कहीं भी इस तरह से प्लेस नहीं किया है जहां पर यूजर को force करें कि आप क्लिक कीजिए जैसे के देखिए सबसे पहले हम आपको सबसे पहला एड़ यूनिट देखा देता हूं आपको जहां पर दिखा देगा अच्छी तरह से इसके बाद आपको sidebar में देखा देगा तीन एड़ यूनिट आप देख सकते हैं पहला दूसरा तीसरा इसके बाद आपको last में पेस के bottom में एक एड़ देखा देखा देगा देखा आपको यहाँ पर देखा देखा देगा तो इसे perfect add placement कहते हैं आपको इस अच्छी आपको कभी भी disabled हो सकता है invalid क्लिक के वज़े से तो यह तो सबसे बहुत हो गया कि आपको किस तरह से प्लेस करना है एक बार हमारी वेबसाट को विजिट कर लेज चेक कर लिजा कि आपको किस तरह से add को प्लेस करना है इसके बाद मैं आपको दूसरा example दिखाता वह है onroad.com तो देकि इसमें भी हमने add प्लेस किया है लेकिन इसके अंदर हमने यूज़ किया है इन आर्टिकल एड और मैंने वेबसाट है वीबॉम इस पर हमने इन आर्टिकल एड का यूज़ नहीं किया है ओल्रेडि मैं इस वेबस में 5 एड़ यूज़ कर चुका हो तो और और एक दो यूज़ एड करूगा तो बहुत ज़्यादा हो देगे तो इसे रिजन से मैंने इन आर्टिकल का यूज़ नहीं किया है और इन आर्टिकल के वज़े से रिस्पॉंसिव एड का यूज़ किया आप देख सकती है यहां पर अच्छी तरह से शो हो रही है इसक इतलने जाए यहां से पर हो साइड़ बढर में और इसके बाद आर्टिकल के लाइस्ट मापको एर यूज़ यज़ देखा देगा तो सिंपल है यहीं ऑको इससे डैपना करना चाहिए सब से एले तो बार बार में इस an Couple देट हो तो बार यूजर मुझे पूछता रहते है कि इस वेबसेट में कौन सी theme यूज़ की है तो वेबसेट में आयोर में स्थीम है बिल्कुल फ्री है आप इससे डाउलोड करके यूज़ कर सकते हो इसके बाद एक और मेरे पांस वेबसेट है इसके मैं आपको एक्सम्बल देखाता हूं ल PCP पर करके application की डाउलोड की link दी है तो वो विचेटर क्या करते हैं वहां पर क्लिक कर तो इसके बिल्कुल बाद में AdSense की Ad का Ad होगा और कोई यूजर वहां पर क्लिक करेगा तो यह क्लिक होगा तो यह क्या होता कि आप यूजर को फॉर्स करता हो क्लिक करने के लिए लेकि आपकी डिसकस किया था कि आपकी WordPress की website में Ad क्यों नहीं शो हो रहे है तो इसका रिजर हो सकता है आपकी WordPress की case memory इसके लिए आपको करने आपको कोई भी आपका simple plugin यूज करना कर सकते हो यसे कि आपको देखे देगा WP fastest case तो simply आप इससे देखे आपको देखे देगा menu में option वह रिसेंटली में एक वीडियो बने था है इस वीडियो में मुझे अच्छा खासा रिस्पोंस मिला और इसी रिजन से में वीडियो बने हैं काफी धेर सारी यूजर को यहीं प्रोब्लम आ रहा था कि तो परफेक्ट एड़ प्लेसमेंट की इस तरह से करें तो मेरे कहल से बाद आपके 500 heroic css का रोल्स्यूर तो आसान सब इसतरह का एक शो करवा सकता हो इसके बाद आपको सैट्बार में डिखाता की वर रहे कि वडियोग बन धार कि तरह share membership किसे तरह से करना है आपकी सेट में वे और उबो किसी तरह से आप यूजर फ्रेंस को यूजर बशो समय आ ँसा आगये होगा कि किसी तरह सापको आपकी वेफें Michal प्लेस करना है तो बस आसके डिए नहीं तक था आप एक बार ये तीनों वेफ्टर को विजिट कर लिए चेक कर लिजें कि आपको वेफ्टर कैसे लगी इसके अंदर आपको एड़ी शोहर या नहीं यह सब के बारे में मुझे कमेड में बताना मत भूलेगा थैंक्यों परोश